नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख पर अवैध उगाही का आरोप लगाने वाले आईपीएस परमबीर सिंह की याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा। मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर ने देशमुख पर अपने आरोपों की सीबीआई जांच की मांग की है। उन्होंने खुद को पुलिस कमिश्नर के पद से ट्रांसफर किए जाने की अधिसूचना पर रोक की भी मांग की है। आज ये मामला जस्टिस संजय किशन कौल और आर सुभाष रेड्डी की बेंच में लगेगा। परमबीर ने आरोप लगाया है कि उद्योगपति मुकेश अंबानी के घर के बाहर विस्फोटक रखने के लिए गिरफ्तार पुलिस अधिकारी सचिन वाजे सीधा गृह मंत्री देशमुख के संपर्क में था। देशमुख ने फरवरी में अपने घर पर वाजे से मीटिंग की थी। हर महीने 100 करोड़ रुपए की उगाही करने को कहा था। इस सच्चाई को सामने लाने के लिए अनिल देशमुख के घर का सीसीटीवी फुटेज जब्त किया जाए। इसके साथ ही याचिका में दावा किया गया है कि अनिल देशमुख गृह मंत्री के पद पर रहते लगातार अवैध गतिविधियों में शामिल थे। पिछले साल अगस्त में एक फोन इंटरसेप्ट के जरिए स्टेट इंटेलिजेंस के कमिश्नर रश्मि शुक्ला को पता चला कि देशमुख ट्रांसफर पोस्टिंग में भ्रष्टाचार कर रहे हैं। उन्होंने डीजीपी और गृह विभाग के एडिशनल सेक्रेटरी को यह जानकारी दी। बाद में उन्हें पद से अलग कर केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर भेज दिया गया है। परमबीर सिंह का कहना है कि उन्होंने अनिल देशमुख के जूनियर पुलिस अधिकारियों से सीधे मिलने और उनसे वसूली के लिए कहने की जानकारी मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और दूसरे वरिष्ठ नेताओं को दी थी। इसके तुरंत बाद उन्हें पुलिस कमिश्नर पद से हटाकर डीजी होमगार्ड के पद पर भेज दिया गया था। यानी कि लगातार अनिल देशमुख की जो मुश्किलें हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही है। अब देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होती है तो क्या कुछ चीजें निकलकर सामने आती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बंगाल में पूर्वी मिदनापुर के कांथी में रैली करेंगे। सूत्रों से जानकारी मिली है कि शुभेंदु अधिकारी के परिवार का एक और सदस्य पीएम मोदी की इस रैली के दौरान bjp में शामिल हो सकता है। माना जा रहा है कि तमलुक लोकसभा सीट से टीएमसी सांसद दिवेंदु अधिकारी पीएम मोदी के साथ मंच पर शामिल हो सकते हैं। इसी रविवार को शुभेंदु अधिकारी और दिवेंदु अधिकारी के पिता शिशिर अधिकारी ने पूर्वी मिदनापुर के एगरा में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की एक रैली में शामिल हुए थे। कांथी लोकसभा सीट से टीएमसी सांसद शिशिर अधिकारी bjp में शामिल हो गए थे। 2009 से कांथी लोकसभा के सांसद रहे शिशिर अधिकारी करीब 23 सालों से ममता बनर्जी की पार्टी के साथ थे और टीएमसी के संस्थापक सदस्यों में शामिल थे। bjp ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के खिलाफ जिले के नंदीग्राम विधानसभा क्षेत्र से शुभेंदु अधिकारी को मैदान में उतारा हुआ है। शिशिर अधिकारी ने बताया कि अमित शाह की रैली में ये मेरे आत्मसम्मान के लिए एक लड़ाई है। मैं हमेशा एक फाइटर रहा हूं और आने वाले समय में भी ऐसा करता रहूंगा। हम फुटपाथ से आए हैं, मैं केवल वही करूंगा जो शुभेंदु कहेगा। मैं पूर्वी मिदनापुर के सम्मान की रक्षा के लिए लड़ूंगा। यानी कि एक बार फिर से ममता दीदी को चोट पहुंचाकर टीएमसी के जो नेता हैं वो bjp में शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं।
देश को जानलेवा कोरोना वायरस के प्रकोप से बचाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज ही से ठीक एक साल पहले रात आठ बजे देश में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया था। उस वक्त कोरोना ने देश पर ऐसा कहर बरपाया कि सब कुछ बंद हो गया। रेलवे, हवाई जहाज, बसें, कारखाने, दुकानें और हजारों कंपनियां समेत लगभग सभी जरूरी साधनों को बंद करना पड़ा और लोग घरों में कैद हो गए थे। यानी एक चलता फिरता भारत, सुखी भारत, दनदनाता भारत कुछ ही दिनों में पूरी तरह से ठपसा हो गया था। इससे पहले कोरोना वायरस के प्रकोप को भांपते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र के नाम संबोधन दिया और जनता से अपील की कि वो 22 मार्च रविवार को सुबह सात बजे से रात 9 बजे तक जनता कर्फ्यू लगाए ताकि कोरोना वायरस की कड़ी को तोड़ा जा सके। देश ने अपने पीएम की बात मानी और प्रदेश में बाजार कंपनियां बंद हो गई, यातायात रुक गया और सड़कें खाली हो गई। भारत में कोरोना वायरस का पहला केस तीस जनवरी 2020 को आया था। दक्षिण राज्य केरल में चीन के वुहान प्रांत से लौटे एक महिला कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी। इसके बाद देश में हर रोज केस बढ़ते गए बढ़ते गए। कोरोना वायरस ने लोगों के रहने सहने के तरीके को पूरी तरह से बदलाव में ला दिया। आज एक साल बाद भी भले ही देश लॉकडाउन से आजाद हो गया है, लेकिन अभी भी कोरोना का खतरा बरकरार है। मार्च में केस फिर से बढ़ने लगे हैं। देश में संक्रमण की दूसरी लहर चल रही है जो बेहद खतरनाक है। और इसी के साथ खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए Newz World India.